कि नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं आइंसी टीवी और मैं हूँ प्रणवचा हूँ कोई व्यक्ति कितना ही महान क्यों ना हूँ आखे मूंद कर उसके पीछे ना चलिए क्योंकि यह दिश्वर की ऐसी मन्शा होती तो वह हर प्राने को आख ना कान मुह मस्तिख साधी क् कि 1902 में जब स्वामी विवेकानन जी काशी आए तो लोगों ने बताया कि आपकी प्रेवना से यहां के युवाओं ने एक चिकित साले की स्थापना की है वह बहत खुश हुए और उनसे मिलने पहुँच गया जब उन्हें अस्पताल का नाम देखा तो गंबीर हो गए पूर मेंस रिलीफ असोशियेशन इस पर स्वामी जी का सवाल था कि आप रहत देने वाले कौन होते हैं स्वामी देने कानन ने खुद उस अस्पताल का नाम रखा होम ऑफ सर्विस आज सर्विस अथा सेवा के माइने अलग हो गया है शायद अब विवस्था ने सेवा में वन विवस्था का निर्मान कर दिया है गरीवों के भगवान शायद अब नहीं रहे जिन्होंने अपने आपको चोले में लपेट कर भगवान बताया वो भी पत्थर के स्वार्थी और निर्दईनी ते आए पूचते हैं सवाल अब हुकूमत से संकट और संकट के बीच में ये तस्वीर मा के पैरों में बेटे की लाश और मृत बेटा का हाथ उस धरती मापटी का है जहां गंगा मा का वास है मा की इस तकलीफ को तो शायद महादेव भी न देख सकते अफसोस इस बात का है कि बेटे के शव को सम्मान देने के लिए इस बनारस में कोई वाहन भी न मिला काशी में सन्नाटा है जनगलियों में रौनक और चहल पहल होती थी वहां अब खौफ है अस्पताल में जगा नहीं शम्शान में कतार है बनारस में सत्यता है इस शहर को जूट पसंद नहीं यह शिव की नगरी है गंगा मा का धाम है यह वो शहर है जहां सत्य की रक्षा के लिए राजा हरिश्चंद नहीं अपना महल राजपार्ट तक त्याग दिया स्वैम और अपने परिवार को बेच दिया उस समय स्वैम इश्वर प्रकट हुए और उन्होंने राजा से कहा हरिश्चंद तुमने सत्य को जीवन में धारन करने का उच्चतम आदर्श स्थापित किया है तुम्हारी कर्तव निश्ठा महान है तुम इतिहास में अमर होगे लगता है आज इश्वर नाराज हैं मा गंगा खामोश हैं यहां से कुछ दूर एक शहर है जिसे लहुरी काशी कहते हैं लहुरी का अर्थ छोटी यानि छोटी काशी वहां के राही मासुम रजा सहाब अपने उपन्यास आधा गाउं में लिखते हैं कि गंगा इस नगर के स प्यार की कोई प्रत्रकिया नहीं होती तो गंगा बिलख बिलख कर रोने लगती है और यह नगर आस्वों में डूब जाता है लोग कहते हैं कि बाढ़ा गई तो क्या इसका अर्थी यह है कि यहां के हुकमरानों ने मागंगा के प्यार पर कोई प्रत्रकिया नहीं दी यह मैं आप पर छोड़ता हूँ आप जो सोचिए आईए अब अनारस से आपको ले चलते हैं लखनो की ओर क्या लखनो चीन का वुहान बन चुका है कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष आजय कुमार ललू कहते हैं कि लखनो के अधिकांश मुहले मौत के मातम में डूबे हुए है उन्होंने कहा कि सरकार और उसकी विवस्ता पंगुता की शिकार है उसकी अक्षमता और अनुभव हींता ने प्रदेश की जनता को घोर संकट में डाल दिया है निकार ला है उन्हों न उत्तरप्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदे तिनाद से पूछा कि आख difer कोरोना वायरस से हो रही मौतों के लिए कौन जिम्मेदार है और संक्रमण से मौत के तांडो को रोकने की कोई स्पस्थ कारी उजना क्यों नहीं है सरकार में अंश मात्र भी नहीं तिक बल जो तो संक्रमण के व्यापक फैलाओ और मौतों की जिम्मेदारी स्वैम आगया कर ले। कॉंग्रेस महासचीव श्रीमेती प्रियंगा गांधी वाटरा ने भी कहा कि प्रदेश का आम आदमी अपने परियंग का अंतिम संसकार भी सम्मानी तरीके से करने में लाचार है। सुबह से देर रात तक शवदाह ग्रिहों और कब्रिस्तानों में लोग अपने मृत प्रियंगों का अंतिम संसकार कर रहे हैं। जो एक्च्वल टेस्ट है जो आर्टी पीसी आर्कार टेस्ट है वो सर्फ तीस प्रतिशत हो रहा है आज ही उपी में। उस समय उन्होंने क्यों नहीं बढ़ाया उसको बढ़ाने के वजाए अंटी जेन टेस्ट क्यों शुरू किया अपने आंग्रों को कम करने के लिए। प्राइविट लाब्स में तरे-थरे के रिपॉर्ट आरहे हैं हर जगे से कि प्राइविट लाब्स को कहा गया है कि आप टेस्टिंग बन करीं। कि तस लिए। टेस्टिंग सेही तो जान बचेगी। तो क्या जनता की जान महत्वपून है, लोगों की जान महत्वपून है, की फिर आपके आंकडे महत्वपून है, की आपकी सरकार की इमिज महत्वपून है, तो देखिए ये समय है, यूपी में कोई अलग स्थिती नहीं है पूरे देश से, सिरफ ये है की और भी भयानक स्थि कि बट जो प्लाइनिंग स्ट्राटेजी की जो सिटी है वही है जो जो केंदर सरकार की ना बेट उपलब कराएं नहोंने महीने पड़े थे स्टेडियम्स हैं आपके पास इतनी मतलब इतनी सुविधाय हैं वो सुविधाय आपने बेट को इंक्रीज करने के लिए क्यों नहीं कि हर जगे से ऐसे रिपोर्ट आ रहे हैं कि समझ में नहीं आ रहा कि यह सरकार क्या कर रही हैं शम्शान घाटों पर इतनी भीड लगी हुई है लोग कूपंज लेके खड़े हुए हैं कुछ दिनों पहले मुझे बताया गया कि बारा घंटे के लिए इंतजार करना पड़ लकड़ी नहीं मिल रही है बद ये स्थिती आ गए है कि हम लोग सोच रहे थी कि किस तरह से हम बद़ रहे हैं लखनाओ में जो हो रहा है वो किसी अपराद से कम नहीं हर शक्स के सांसों पर मानों पहरा है शम्शान में टोकन के विवस्ता है चीताएं लगातार धदक रही ह हैं मुल्क मुसीबत में हैं लोगों पर भारी विबदा है जिंदगी की आस हर्चन कमजोर पड़ती जा रही है सरकार से लोग क्या पूछी सरकार की काबिलियत सब के सामने उजागर हो गई है उत्तर प्रदेश सरकार में नयाय विधाई एवं ग्रामिन अभियंत्रन सेवा मंत्री ब्रिजेश पाठक ने कथित तोर पर राज्य के अपर मुख्य सचीव तथा प्रमुक्ष सचीव को पत्र लिखकर लखनाओ में कोविड-19 के स्थिती पर चिंता जताई थी कोविड-19 संक्रमन को रोकने के लिए की गई बद इंतजामी है और बदहाली को लेकर सरकार के मंत्री ने सवाल उठाने के साथ कहा था कि प्रदेश की राजधानी लखनाओ में हाला चिंता जनक है अपने पत्र में पाठक ने कोविड की जांच रिपोर्ट में चार से साथ दिन लगने पाँच से छे घंटे में इंबुलेंस पहुँचने मुख्य मंत्री ऑफिस से भरती स्लिप मिलने में दो दिन लगने कोविड अस्पतालों में बेट की संख्या कम होने नीजी पैथालोजी में कोविड जांच बंधोने और गंभीर रोगों से ग्रसित गैर कोविड मरीजों को इलाज नहीं मिलने जैसी समस्याओं का जिक्र किया था राम अतार गुपता मुजदर सहाब की वो लाइन याद आती हैं शामे अवदने जुल्फ में गुधे नहीं है फूल तेरे बगेर सुबह बनारस उदास है अवदी भाषा में एक कहवत है जिक्रे पावनव भटी बिवाई उका जाने पीर पर आए आप सबका धन्यवाद नमस्कार लेखते रहिए आएंसी कीवी